स्लीपर बस एक्सिडेंट ये एक ऐसी टॉपिक है जिसके बारे में हम अक्सर निउस पे सुनते आ रहे हैं लेकिन बहुत कम लोगों नहीं इन घटनाओं के बीच बने एक पैटर्म को देखा है अपने गौर किया होगा कि स्लीपर बस अक्सर दुर घटना का सिकार होते रहे हैं और ये घटनाएं दिन प्रते दिन बढ़ते ही जा रहे हैं लेकिन इस पे कोई खास एक्षन नहीं लिया जा रहा पिछले दो सालों में ही पास स्लिपर बस एक्सिडेंट हो चुके है जून 2022 में ही करनाटक के कल बुर्गी में एक स्लिपर बस का एक्सिडेंट हो गया जिसमें साथ लोगों की जलकर मौत हो गई अक्टूबर 2022 में ये वतमाल से मुंबई जा रहे स्लिपर बस नासिक के पास ट्रक से टकरा गई जिसमें 12 लोगों की जलकर मौत हो गई अक्टूबर 2022 में ही आगरा लखनाव एक्स्ट्रेस वे पे एक और स्लिपर बस एक्सिडेंट हो गया जिसमें 4 यात्रियों की मौत हो गई और 42 लोग घायल हो गई इतना ही नहीं एक जुलाई 2023 में महराष्ट के बुलधाना में समर्दी हाईवे पे एक बस डिवाइडर से टकरा गई इससे बस में आग लग गई और 25 यात्रियों की दर्दनाक मौत हो गई फिर नवंबर 2023 में ही एक और स्लिपर बस का एक्सिडेंट हो गया जिसमें 2 लोगों की जलकर मौत हो गई और 12 लोग जुलाई गए और ये सिर्फ पिछले 2 सालों के कुछ highly reported data हैं इसके अलावा ऐसे दर्जनों एक्सिडेंट होते रहे हैं लगभग इन सभी एक्सिडेंट्स में यासरियों की सबसे ज़्यादा जान बस में लगे आग के कारण हुई किसी भी स्लिपर बस का स्ट्रक्चर काफी compact होता है उसमें लगा material जैसी की लकडी, cotton seats, wool ये सभी highly filmable होते हैं जिस कारण से इन बसों में आग बहुत तेजी से फैलती है और इन ही सब कारणों से सरकार स्लिपर बस के खिलाफ कोई बड़ा action ले सकती है लेकिन fundamental रूप से स्लिपर बस के हाथ से और उनके जानलेवा बन जाने के दो बड़ी कारण है पहली है बस की बनावट और दूसरा है response mechanism जेनरली स्लिपर बस कोचेस में 36 से 40 seat होते हैं सभी बर्थ की लंबाई लगभग 6 feet होती है और चोड़ाई 2.6 feet होती है यहां तक तो ठीक है major issue gallery के space में आता है स्लिपर बस में आने जाने के लिए बेहत संकरी gallery होती है जहां एक वक्त में एक व्यक्ती भी ठीक तरह से नहीं चल पाता और किसी हादसे की इस्थिती में वहां से एक समय पे कई लोगों का निकलना लगभग ना मुम्किन हो जाता है अगर यह बस कोई भी एक साइट में टॉपल होता है लाइक दिस स्लीपर बस की उचाई भी एक समस्या है जिनरली यह 8 से 9 फिट उचे होते हैं और अगर बस किसी हादसे में एक तरफ जुख जाता है तो यात्रियों के लिए इमर्जेंसी विंडो या गेट तक पहुँशना मुस्किल हो जाता है और खासकर बुजुर्गों के लिए यह तो और भी बड़ी मुसीबत बन जाती है और इनी कारणों से casualities बड़ती चली जाती है ज्यादतर स्लीपर बसेस 300 से 1000 किलोमेटर का सफर रात में ही ते करती है लॉंग रूट पे ट्रैवल के दौरान ड्रैवर को नींद आनी की पूरी संभावनाएं होती है इसलिए इन स्लीपर बसेस में ड्रावजिनिस अलाट सिस्टम जरूर लगा होना चाहिए ये सिस्टम नींद आने पे ड्रैवर को अलाट कर देता है बुलधाना में हुए स्लीपर बस अक्सिडेंट का मुख की कारण ड्रैवर का सो जाना ही था अगर इन बस में ये सिस्टम लगे होते तो इतने बड़े हाथसा को रोका जा सकता था रोड एंड ट्रांस्पोर्ट मिनिस्ट्री ने 2018 में 15 राज्यों में ड्रैवर्स पे एक सर्वे किया था इस सर्वे में 25 से 30% ड्रैवर ने अगर किया कि वो गाड़ी चलाते वक्त सो गय थे क्या आप कभी गाड़ी चलाते वक्त सोए हैं या आपको कभी नींद आई हैं कमेंट में जरूर से जरूर लिखिएगा क्योंकि गाड़ी चलाते वक्त नींद आना कोई बहुत रेयर केस नहीं है ऐसा अक्सर होता है कई डेवलप कंट्रीज में रोड को इस तरह से डिजाइन किया जाता है कि लंबे टूर पे किसी को नींद ना आए जिससे वहाँ इस तरह के हाथ से कम होते हैं किसी भी ड्राइवर को सबसे ज्यादा नींद हाईवे या फिर सुनसान रास्तों पे ही आता है और ये घटनाई अक्सर रात के बारह से सुबद 6 बजी की बीच होती है इस दोरोन अधिकतर पैसेंजर भी सोई हुए होते हैं जिस करण से किसी इमर्जेंसी की स्थीती में वो तेजी से रियक्ट नहीं कर पातें दूर घटना की स्थीती में सुरुवाती 2 मिनट की रिस्पॉंस नीं जिन्दगी और मौत तै करती है स्लीपर बस एक्सिडेंट्स में कैजुएलिटी बढ़ने का एक और करन है बस में प्रोपर सेफ्टी किट्स का ना होना जैसी की फायर एक्स्टिंगसर ग्लास ब्रेकिंग टूल इल्लीगल डिजाइन या फिर जैंड इमर्जेंसी डोर्स और गवर्नेंट को इसके रिगार वहीं अगर स्लीपर बस के इतिहास के बारे में जाने तो इन बसों की सुरुआत वेस्टन कंट्रीज में हुई थी सुरुआत में ज्यादतर इसे म्यूजिक बैंड्स इस्तमाल करते थे लेकिन धीरे धीरे कई देसों में इसे पब्लिक ट्रांसपोर्ट के लिए भी इस्तम काल किया जाने लगा लेकिन एक्सिडेंट्स और सेफटी रिजन के कारान ज्यादतर देसों ने स्लीपर बसेस को डी कमिस्टन कर दिया चीन में 2009 से 2012 की बीच स्लीपर बसेस से जुड़े 13 हाथ से हुए थे जिसमें 252 लोगों की मौत हुई थी जिसके बाद 2012 में चीन ने इस और पाकिस्तान में सबसे ज्यादा स्लीपर बसेस चलती है जिनमें से कई इलिगली और बिना किसी सेफटी के साथ ऑपरेट होती है इसलिए ये एक ऐसा राइजिंग कंसर्ण है जिसके बारे में सरकार को सोचना चाहिए और हम जैसे यात्रियों को भी इस तरह के बसेस में ट्रैवलिंग से पहले बसेस के सेफटी नियम्स और एमर्जेंसी इग्जिट्स सभी की जाच कर लेनी चाहिए लेकिन कहें न कहीं एकदम से स्लीपर बसेस को बैन नहीं किया जा सकता इंटर सिटी कनेक्टिविटी में वो एक एहम रोल प्रोवाइड करती है और इन्हें ब अपने सेफटी को सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी देना होगा क्योंकि सेफटी से खिलवार नहीं किया सकता कमफर्टेबल इंटर सिटी कनेक्टिविटी के लिए अब कई ट्रेंस भी चलाय जा रहे हैं जो ट्रेडिशनल ट्रेंस से काफी एडवांस और कमफर्टेबल आपको क्या लगता है क्या पिछले कुछ सालों में भारत की इंफ्रास्ट्रक्चर में सुधार हुआ है या फिर सिर्फ पैसे की बरबादी की गई है कमेंट में जरूर लिखें और हमारे क्यूरियस फैमली से जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें धन् बाद में कर दो दो फाल और हमारे क्यू है यूह कर दो वेल दो आदोने धन्या की जरूने कला ही जरूने की भादा हुआ है रड़ने के लिए है और है लिए कर दो एामाने की लिए है